हलो फ्रेंड्स सर्दियों का मौसम आ गया है और साथी मार्केट में भी आप मत्र दिखाई देने लग गया है तो क्यों ना आज हम लोग एक मत्र की नई रेस्पी बनाए जो शायद ही आपने कभी खाई होगी और एक बर बनाएंगे तो बार बार आपका बनाने का मन करेंगा तो आज मैं आप लोगो के लिए एक डिफरेंट रेस्पी लेगर आई हूँ अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज मेरे चानल को लाइक, शेयर और सिस्क्राइब करिए तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आम मत्रा का टेस्टी प्रांठा कैसे बना स पटे और बिना बेले, आपको बेलने की भी जुरत नहीं पड़ेगी तो यहां पर देखे एक कटोरी मैंने मत्र लिया है और यहां पर मैंने उसमें लसन अद्रा को थोड़ी हरी मेज जालके इस तरीके से दर दरा टाइप कर लिया है अब हम लोग मत्रा को फ्राई करेंगे ताकि मत्रा का पानी अची से निकल जाए इसके लिए यहां पर मैंने कडाई लिया है कडाई में वेजीटेबल ओईल लिया हलका सा हीन जीरा और उधूर सा सरसों के दाने और सारी चज़े मेरी फ्राई हो गई है तो थोड़ा सा मैने चौप ऐज़े निए निया है और सारी पानी बिल्कुल निकल जाए और यहां पे देखिए कुछ पे मसाले उसकर रही हूं धनिया हल्दी मिर्च और थोड़ा सा नबग और सारी चीजों को आपको पान से साथ मियां तक अच्छे से चलाते रहना है ताकि इसका पानी बिल्कुल निकल जाए अगर पानी रहेगा तो प्रांठा हमारा बिल्कुल भी नहीं बन पाएगा और यहां पे देखिए प्रॉपरली जो हमें स्टफिंग का दो बिल्कुल तयार है और एक तरफ मैंने लिया है यहां पे आटा थोड़ा सा आटा लिया है जिसमें आप पांच से छे प्रांठे बना के तयार कर लेंगे औ अब जितना इसको मस लेंगे जितना गूथेंगे उत्ना ही आपका डो मेगुल प्रॉपर तरीकसे तयार होगा और अपका परफेक्ट पनेगा और यहां पर देखिए बिल्कुल तयार है खोड़ा समय लगा दिया है घी गी से विल्कुल स्वॉफ्ट हो जाएगा और फिर यहाँ पर देखें लोई लेनी है जिससाब से आप रोटी या प्रांटे के हलकी से थोड़ा बढ़ी लीजिएगा जैसे आप प्रांटे की लेते हैं उसी तरीके से थोड़ा से यहाँ पर मैंने ड्राइ आटा यूज करा है और चकले के ऊपर इसको फटा फट से आप मेलना श प्रांटे के उपर भी आम उसी तरीके से घी लगाएंगे और यहां पर देखिए थोड़े से मैं यहां पर यूज कर रहे हूं धनी की पत्तियां धनी की पत्ति से फ्लेवर भी अच्छा एगा और तेखने में भी अच्छा लगेगा साथ ही जो मेरा मट्र का जो मिक्सचर मैं अब देखिए मट्र को तो मैंने प्रॉपर तरीके से ट्राइंगल शेप में अच्छे से विकुल बिछा दिया है लोही के उपर और आपको यह तरन का पूरा अच्छे से मैथड देखिगा कि मैं इसको कैसे टन करूंगी तब ही आप परफेक्ट प्राठा बना पाएंगे और यहां पर देखिए लोही को हमें दोनों तरफ से टन करना है पहले हम इधर की तरफ से करेंगे और उस साइट से करेंगे अब दोनों तरफ से टन करने के बाद आप इसके उपर खोड़ा सा घी लगाईएगा क्योंकि देखिए प्राठे में तो घी का ही टेस्ट होता है जितना आप घी लगाएंगे उतना ही प्राथा आपका टेस्टी बनेगा और यहां पर मैंने उपर की तरफ से टन करके नीचे से हलका उसको ट्राइंगर शेप में दे दिया है और हाइंड की हल्प से थोड़ा थोड़ा से फेला दीजिएगा प्रेस करिएगा ताकि यह बिल् तरफ से बिल्कुल तयार हो चुका है तो यहां पर मैंने इसको तवे पर डाल दिया है एक तरफ से सिग्गिया है दूसरी तरफ से सिग्गना बाकी रहिया है और दोनों तरफ मैं इसके उपर लगा दूंगी घी देसी घी से यह आप प्रांठे को बनाईएगा तो आपका जो टेस्ट है वो और भी बढ़ जाएगा क्योंकि देसी घी का प्रांठे का टेस्ट अलगी होता है तो दोनों तरफ से मैं इसको अच्छे से सिखूंगी और आप देख भी सकते हैं या पर कि मेरा प्रांठा कहीं से भी फटा नहीं है तो देखाना आपने कितनी जल्दी ब अच्छी होती है और यहां पर देखिए पर्फेक्क प्रांठा बनके तयार है और यहां पर मैं आपको बीच में से तोड़के दिखा रही हूं सारी जगह पर मटरी मटर दिखेगी और जब आप इसको खाएंगे तो रियल ही कहती हूं बहुत ही टेस्टी लगेगा और आप इसको चटनी, दही, पिकल किसी के साथ भी इंज्वाई कर सकते हैं अपने आप लंच में लेके जा सकते हैं बच्चों के लिए भी अच्छा ऑप्शन है बच्चों को खिलाइए तो उनकी हैल्थ काफी अच्छी रही ही तो कैसी लगी रेस्पी तो प्लीज कमेंट में बताइए और अगर रेस्पी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें